Hello friends, welcome to sindhi rasoi. दोस्तों, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही डिलीशियस और टेस्टी kacche aam ki chutney की रेसिपी। कलर आप देख सकते हो कितना अच्छा आया है, देखने में जितनी अच्छी लग रही है खाने में उससे कहीं ज़्यादा ये टेस्टी है। इसके साथ कब आप तीन से चार रोटी खा लोगे आपको पता भी नहीं चलेगा। और ख़ास बात यह है इस चटनी की कि इसे आप स्टोर करके साल भर तक रख सकते हो।
दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ आम का टेस्टी मुरब्बा कैसे बना सकते हो।
तो कच्चे आम की चटनी बनाने के लिए यहाँ पे हमें लगेंगे एक किलो कच्ची कैरियाँ।
तो इस तरीके के आजकल कच्ची कैरियाँ मार्केट में काफ़ी अवेलेबल हैं और इसका मुरब्बा बहुत ही टेस्टी लगता है।
जो हमें कच्ची कैरी लेनी है वो पूरे तरीके से कच्ची होनी चाहिए, मतलब जब हम उसे पील करें तो अंदर से पूरी वाइट निकलनी चाहिए, पीली यानी कि पकी हुई नहीं होनी चाहिए।
तो चलिए सबसे
अगर ये पकी हुई होगी तो हमारी चटनी साल भर तक नहीं टिकेगी। और दूसरी बात, जो अंबिया हमें यूज़ करनी है वो पक्की गुठली वाली अंबिया लेनी है, जिसकी गुठली छोटी और आसानी से टूटने वाली होती है वो अंबिया हमें यूज़ नहीं करनी है। जिसकी गुठली बिल्कुल सख्त होती है वही अंबिया हमें यहाँ पे यूज़ करनी है। अंबिया की चटनी कच्ची गुठली वाली अंबिया से भी बन जाएगी, कोई टेस्ट में फ़र्क नहीं आएगा, बस वो साल भर तक टिकेगी नहीं। ये देखिए, इस तरीके से बिल्कुल अच्छे से हमें अंबिया को पील करना है। इसका ग्रीन पार्ट पूरे तरीके से निकाल देना है, नहीं तो चटनी में करवाहट आ जाएगी। ये देखिए, सभी अंबिया मैंने अच्छे से पील कर लिया, इसका ग्रीन पार्ट बिल्कुल अच्छे से निकाला है। अब बड़े वाले ग्रेटर से इसे अच्छे से हम ग्रेट कर लेंगे। चारों तरफ से अंबिया को घुमाते हुए अच्छे से हमें ग्रेट करना है। अगर दोस्तों आपने कच्ची गुठली वाली अंबिया ली, मतलब छोटी गुठली वाली अंबिया यूज़ की, तो जो आप इसे ग्रेट करोगे तब आपने खास ध्यान रखना है कि अंबिया के साथ साथ गुठली ग्रेट ना हो जाए, क्योंकि उसकी गुठली काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होती है, वो आसानी से ग्रेट भी हो जाएगी। और अगर गुठली ग्रेट हो गई तो आपकी चटनी में करवाहट आ जाएगी। ये देखिए, यहाँ पे मैंने अंबिया को बिल्कुल अच्छे से ग्रेट कर लिया है। चलिए अब हम चलते हैं गैस की ओर। तो गैस पे मैंने ये हैवी बॉटम पैन रखा है। जिस भी पैन में आपने चटनी बनानी हो वो पैन का तला भारी होना चाहिए, नहीं तो चटनी जल जाएगी और उसका टेस्ट पूरे तरीके से ख़राब हो जाएगा। तो ये देखिए, कद्दूकस की हुई अंबिया मैंने पैन में डाल दी। गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखा है। अब एक किलो मैंने कच्ची अंबिया ली थी, तो यहाँ पे मैंने 500 ग्राम यानी कि आधा किलो चीनी डाली है। साथ ही डालूंगी 250 ग्राम गुड़। आप दोस्तों कम्प्लीटली गुड़ में भी बना सकते हो या फिर कम्प्लीटली चीनी में भी बना सकते हो। मैं दोनों को मिला के बना रही हूँ ताकि इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आए। और जो गुड़ यहाँ पे मैंने यूज़ करा है ये रूम टेम्परेचर पे था तो ये आसानी से मेल्ट हो जाएगा। अगर आप जो गुड़ ले रहे हो वो हार्ड है तो उसे आप बारीक काट के यहाँ पे ऐड करोगे। तो एक किलो अंबिया पे यहाँ पे मैंने आधा किलो चीनी और 250 ग्राम गुड़ डाला है। गैस की फ्लेम लो रखी है। अभी हमें इसे लो फ्लेम पे तब तक रहने देना है जब तक कि यहाँ पे चीनी और गुड़ का सिरप रेडी नहीं हो जाता।
ये देखिए दोस्तों, गुड़ और चीनी दोनों बिल्कुल अच्छे से यहाँ पे डिज़ोल्व हो चुके हैं। यहाँ पे इसका सिरप सर रेडी हो गया है। तो अब हम गैस की फ्लेम को कर देंगे मीडियम हाई और मीडियम हाई फ्लेम पे इसे ढक के पंद्रह मिनट तक हमें पकाना है ताकि ये जो सिरप है ये थिक हो जाए और चटनी में एक अच्छा टेस्ट डेवलप हो। जब तक चटनी पकती है दोस्तों, मसाले देख लेते हैं हमें कौन कौन से लगने वाले हैं। एक छोटा चम्मच सौंफ, एक छोटा चम्मच जीरा, दो सूखी लाल मिर्च, आधा छोटा चम्मच mangrella, एक चौथाई छोटा चम्मच methi dana और तीन छोटी इलायची। सौंफ, जीरा, mangrella और मेथी को हमें हल्का ड्राई रोस्ट करके इसमें ऐड करना है। छोटी इलायची और सूखी लाल मिर्च को हम डायरेक्टली ऐड करेंगे और इन चारों चीज़ों को जो हम ड्राई रोस्ट करेंगे तो हमें इनका कलर चेंज नहीं करना। जैसे ही हल्की सी खुशबू आना स्टार्ट होगी हम गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इन मसालों को एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो दोस्तों पाँच मिनट हो गया है चटनी को पकते हुए। चलिए हम एक बार इसे चेक करते हैं। ये देखिए काफ़ी अच्छे से यहाँ पे ये चटनी बॉईल हो रही है। अभी आप इसका कलर देख सकते हो कितना लाइट है और लास्ट में मैं आपको इसका कलर दिखाऊंगी पक के कितना ज़्यादा ब्राइट हो जाएगा। तो यहाँ पे मैंने ऐड कर दिया इसमें दो सूखी लाल मिर्च, साथ ही इसमें डालूंगी तीन छोटी इलायची। इलायची को हम हल्का सा ओपन करके डालेंगे ताकि इलायची की खुशबू अच्छे से चटनी में आ जाए। गैस की फ्लेम मैंने मीडियम हाई रखी है। इन सबको अच्छे से मिक्स किया। वापस से चटनी को कवर करूंगी और कवर करके 10 मिनट तक मीडियम हाई फ्लेम पे और पकने दूंगी। ये देखिए दोस्तों 10 मिनट तक मैंने चटनी को और पकाया है। अब आप देख सकते हो उसका कलर कितना ब्राइट हो गया है और चटनी यहाँ पे थिक भी हो रही है। तो इस टाइम पे हम इसमें ऐड करेंगे कुछ सूखे मसाले, जिससे इस चटनी का टेस्ट काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाएगा और चटनी खाने में अच्छी लगेगी। तो यहाँ पे मैंने डाला आधा छोटा चम्मच नमक, एक चौथाई छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च। यहाँ पे हमें तीखी मिर्च यूज़ नहीं करनी है। इन सबको अच्छे से मिक्स करूँगी और वापस से इसे कवर करके पाँच मिनट के लिए हाई फ्लेम पे और कुक करूँगी। ये देखिए दोस्तों पाँच मिनट तक मैंने इस चटनी को और पकाया। अब हम इसमें ऐड कर देंगे हमारे मसाले जिसे हमने ड्राई रोस्ट करके रखा था, जीरा, सौंफ, मेथी और mangrella. ये देखिए आप देख सकते हो उसका कलर बिल्कुल भी चेंज नहीं हुआ है। सिर्फ जैसे ही इसमें से हल्की खुशबू आना स्टार्ट हुई मैंने गैस की फ्लेम को ऑफ किया और मसालों को प्लेट में वापस से निकाल लिया। तो ये मसाले मैंने डाले, इसे अच्छे से मिक्स कर दिया। साथ ही इसमें डालूंगी थोड़े से बारीक कटे काजू और बादाम, तकरीबन दो चम्मच। काजू बादाम का टेस्ट चटनी में काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है, बट ये ऑप्शनल है, अगर आपके पास ना हो तो आप इसे अवॉइड कर सकते हो।
आधा छोटा चम्मच फ्रेश कुटी हुई काली मिर्च। इससे चटनी में हल्की सी स्पाइसनेस आएगी, चटनी थोड़ी सी खट्टी मीठी और तीखी लगेगी। इन सबको अच्छे से मिक्स किया। आप कंसिस्टेंसी देख सकते हो कितनी थिक है। जब आप इस सिरप को अपने फिंगर में टच करोगे तो आपको ऐसा फील होगा जैसे आप ऑयल टच कर रहे हो। तो बस यही राइट कंसिस्टेंसी है इस चटनी की। इस टाइम पे हमें गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है। जब मैंने इसे अपने हाथों से टच करा तो मुझे बिल्कुल ऑयल जैसा फील हुआ। अब गैस की फ्लेम को मैंने बंद कर दिया है। इसे इस तरीके से किसी जाली से हमें कवर करना है, ढक्कन इस पर नहीं लगाना है। अब हम इसे कम्प्लीटली ठंडा होने देंगे। ये देखिए दोस्तों, जब ये चटनी ठंडी हो गई तो आप देख सकते हो कितनी ज़्यादा थिक हो गई है। अगर हम इसे और ज़्यादा पकाते तो ये बिल्कुल चुई सी हो जाती और फिर खाने में अच्छी नहीं लगती। तो इसी तरीके से आप चाशनी को चेक करोगे अपने थंब और फिंगर में। जब आपको फील करने में उसमें हल्की चिपचिपाहट यानी कि ऑयल जैसा फील हो तो बस आपने गैस की फ्लेम को ऑफ कर देना है। अब हम इसे भर लेंगे किसी एयर टाइट कंटेनर में और इसे साल भर तक स्टोर कर सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। आप चाहो तो इसे फ्रिज में स्टोर करो, चाहो तो आप इसे रूम टेम्परेचर पे भी स्टोर कर सकते हो। दोनों में ही ये ख़राब नहीं होने वाला है। ये देखिए दोस्तों, कलर कितना बढ़िया आया है, देखने में कितनी अच्छी लग रही है। और तो ख़ास बात तो आपको पता ही है कि साल भर तक हम इसे रख सकते हैं। जब मन करे पूरी पराठे के साथ इसे सर्व करो आप। बच्चे तो इसके दीवाने होते हैं, बच्चों को तो ये चटनी बहुत पसंद आती है। तो दोस्तों, आज की रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के ज़रूर बताएँ। वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। अब आप हमसे कनेक्ट हो सकते हैं सोशल नेटवर्किंग साइट्स पे भी, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दी है। तो मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए good bye and thanks for watching my videos.